किसान साथियों नमस्कार, मैं पुनीत सिसोदिया। किसान भाइयों, हमारी फसलों में हम स्टार्टिंग से बहुत केयर करते हैं। उसके बाद एक हमारी फसल तैयार होती है, उस पर फ्रूट आता है यानी कि फल आता है। फल आने के बाद समस्या आती है कि फल में कीड़ा लगने लगता है, जिसको हम fruit borer कहते हैं या फ्रूट फ्लाई के नाम से जानते हैं। हिंदी में हम उसको फल छेदक कहते हैं। कीट होता है, एक सूंडी होती है जो फल के अंदर घुस करके करके फल को खा करके डैमेज कर देती है और फल को बुरी बुरी तरह वो सड़ाक देती है और ये बहुत तेज़ी से स्प्रेड करती है, जिससे बहुत बड़ा लॉस हमारी फसल के अंदर ये कर देती है। देखिए, टमाटर के अंदर इसका बहुत ज़्यादा अटैक देखने को मिलता है। टमाटर की फसल आपने लगाई है, बहुत ज़्यादा उसमें प्रोडक्शन में लॉस ये करती है जो फल छेदक कीट है, तो इसको कंट्रोल करना चाहिए समय से। उसके साथ साथ यदि खरबूजा आपने लगाया है, खरबूजे में fruit borer का आपको अटैक काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलता है, बहुत ज़्यादा नुकसान ये करता है। आ, उसी के साथ साथ यदि आपने तरबूज लगाया है तो उसके अंदर भी फ्रूट फ्लाई यानी कि फल छेदक कीट का अटैक बहुत ज़्यादा होता है। तो ये आ, कुछ काफ़ी ज़्यादा अटैक करते हैं। उसके साथ साथ और भी बहुत सारी फसलें हैं। मिर्ची के अंदर अटैक होता है लेकिन कम अटैक होता है, उतना ज़्यादा मिर्ची के अंदर हमें fruit borer का या फल छेदक का अटैक उतना ज़्यादा नहीं देखने को मिलता है, लेकिन अटैक होता है। और भी बहुत सारी फसल है, बैंगन के अंदर बहुत ज़्यादा fruit borer यानी फल छेदक हमें देखने को मिलता है, फल डैमेज हो जाता है। उसके साथ साथ ओकरा भिंडी के अंदर हमें देखने को मिलता है। और भी बहुत सारी फसलें हैं जिनमें फल छेदक फ्रूट फ्लाई बहुत बड़े पैमाने पर लॉस करती है। देखिए, ये बहुत तेज़ी से फैलती है, स्प्रेड होती है। तो इसके लिए आज की इस वीडियो में हम पांच बेस्ट insecticide आपको बताने वाले हैं जो बहुत ही अच्छा रिजल्ट दिखाते हैं इस पर। इनके यदि आप दो स्प्रे ले लेते हैं, आ, जो मैं सावधानी बताता हूँ उस सावधानी को ध्यान में रखते हुए दो स्प्रे ले लीजिएगा, आपका जो fruit borer है वो पूरी तरीके से कंट्रोल हो जाएगा। तो वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होगा, आ, वीडियो अच्छा लगे लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा फार्मर के साथ इसे शेयर भी कीजिएगा। तो चलिए जानते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं सावधानी क्या रखनी है। देखिए, आपके प्लांट में जितने भी फ्रूट डैमेज हो चुके हैं यानी कि जिनके अंदर fruit borer है, उनके अंदर कीड़ा है, उन सभी को फ्रूट को निकाल कर एक बर्तन में बाल्टी वगैरह ले लें और उसमें कलेक्ट कर लें। कलेक्ट करने के बाद आप इनको क्या करेंगे कि कहीं गड्ढा खोदकर, खेत के अंदर गड्ढा खोदकर आप इसको दबा दें। बहुत सारे किसान भाई क्या करते हैं, उस फ्रूट को निकालते हैं और वहीं पर छोड़ देते हैं, तो इससे इसकी समस्या बढ़ती है क्योंकि लार्वा तो उस फल के अंदर ही है। लार्वा क्या करेगा, उसको जब तक उसका लाइफ साइकिल है उस फल को खाएगा, उसके बाद वो ज़मीन में डिल गिर जाएगा और ये प्यूपा में कन्वर्ट हो जाता है। ज़मीन में गिरने के बाद प्यूपा में कन्वर्ट हो जाता है, आ, फिर प्यूपा से फिर ये आ, इसकी मक्खी बनती है, फ्लाई बनती है, तो ये फिर बाहर निकल करके हमारे फसल है उसको डैमेज करता है। तो इस तरीके से इसका लाइफ साइकिल चलता रहेगा। तो इसलिए जो भी फ्रूट हैं आ, उनको निकाल करके कलेक्ट कर लें और गड्ढा खोद कर दबा दें, तो हम इसकी लाइफ साइकिल को वहीं ब्रेक कर सकते हैं। तो इसको बढ़ने से हम ऐसे रोक सकते हैं। उसके बाद जो मैं बेस्ट insecticide आपको बता रहा हूँ वो आप स्प्रे कर दें तो आपका कंट्रोल हो जाएगा। तो किसी भी फसल के अंदर ये समस्या है, ये आपको काम करना है। और देखिए, जो मैं स्प्रे बता रहा हूँ ये आपके जैसे कि सूट बोरर भी आता है ब्रिंजल में, तो उस पर भी ये काम करेगा, यानी कि स्टेम बोरर या आपको तना छेदक देखने को मिल रहा है तरबूज में, खरबूज में आता है ज़्यादा, तरबूज में नहीं देखने को मिलता है, तो उस पर भी ये काम करेगा, यानी कि तना छेदक पे भी और उस पर भी, फल छेदक पे, दोनों को पे ये काम करेंगे जो इंसेक्टिसाइड मैं आपको बता रहा हूँ। पहला जो इंसेक्टिसाइड आपको लेना है नंबर पाँच पे जिसको हमने रखा है वो है हमारा कोराजन इंसेक्टिसाइड। देखिए कोराजन को नंबर पाँच पे रखने का कारण ये है कि इसके जो है डुप्लीकेट मार्केट में बहुत ज़्यादा मिलते हैं, तो इसलिए इससे इसलिए इसके हमको नंबर पाँच पे रखा है। यदि आपको ओरिजिनल मिलता है जब उपयोग करेंगे तो अच्छा रिजल्ट मिलेगा। इसके अंदर क्लोरेंट्रानिलिप्रोल टेक्निकल होता है। इसकी जो डोज हमें रखनी होती है ज़ीरो पॉइंट फोर से लेकर zero point five M L पर लीटर रखनी होती है, यानी कि अस्सी एम एल से लेकर सौ एम एल पर एकड़ के लिए ये पर्याप्त रहता है। इसका कॉम्बिनेशन आप किसी फंजीसाइड के साथ भी करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, यदि रोग का कोई सिम्टम्स दिख रहा है। अदरवाइज रोग नहीं दिख रहा है तो फिर सेपरेट करें, अच्छे रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे। लेकिन कोई लग रहा है कि फंगस का भी अटैक है तो फिर आप कॉम्बिनेशन में भी यूज कर सकते हैं, तो ये हमारा बहुत अच्छा रहता है। इसके प्राइस की हम बात करें तो इसका जो प्राइस है वो आपको लगभग आठ सौ से हज़ार रुपये की रेंज में मिल जाएगा। एक एकड़ का जो प्राइस है उतना आपको पड़ेगा। तो नंबर पाँच पे है हमारा कोराजन इंसेक्टिसाइड। उसके बाद हम जिसको नंबर फोर पे रखे हैं वो है हमारा डेलीगेट इंसेक्टिसाइड। डेलीगेट को नंबर फोर पे रखने का कारण ये है बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है। यदि आपकी फसल में थ्रिप्स का भी अटैक है तो थ्रिप्स को भी कंट्रोल करना चाहते हैं, साथ में जो फल छेदक है उसको भी कंट्रोल करना चाहते हैं, तो आप इस एक्सपेंसिव इंसेक्टिसाइड का यूज कर सकते हैं, क्योंकि इसके थ्रिप्स पे भी अच्छे रिजल्ट हैं। टमाटर के अंदर, बहुत सारी फसलों के अंदर, बीन्स क्रॉप के अंदर हमने यूज किया है, अच्छे रिजल्ट इसके देखने को मिलते हैं। लेकिन इसकी इसकी जो कंपेटिबिलिटी है वो आप किसी के साथ नहीं कर सकते हैं, यानी कि इसको किसी के साथ मिक्स नहीं कर सकते हैं, इसको आपको सेपरेट ही देना पड़ेगा। ये आपको यहाँ पे ध्यान रखने योग्य बात है। तो जो डेलीगेट है सेपरेट यूज करें। इसके अंदर स्पाइनेटोरम होता है इलेवन पॉइंट कुछ परसेंट, एस सी फॉर्मुलेशन में ये टेक्निकल आता है, तो इसको भी आप उपयोग कर सकते हैं। डोज रखनी होती है एक सौ अस्सी एम एल पर एकड़ के हिसाब से, यानी कि zero point nine M L पर लीटर पानी में मिला करके स्प्रे ले सकते हैं। ये कोई भी इंसेक्टिसाइड मैं बता रहा हूँ उसके कम से कम दो स्प्रे करें छः से सात दिन के अंतर से, तो पूरी तरह एक इस पर कंट्रोल आपको देखने को मिल जाएगा। इसके प्राइस की बात करें डेलीगेट की, वो मिलता है आपको ग्यारह सौ रुपये की रेंज में, यानी कि ग्यारह सौ रुपये का जो प्राइस है वो पड़ेगा एक एकड़ का। तो नंबर फोर पे है वो हमारा डेलीगेट। नंबर तीन की बात करें तो नंबर तीन पे आता है हमारा एक इंसेक्टिसाइड जो सिंजेंटा कंपनी का आता है, एम्प्लिको। एम्प्लिको इंसेक्टिसाइड भी बहुत अच्छा है। इसमें दो टेक्निकल होते हैं, एक तो क्लोरेंट्रानिलिप्रोल क्लोरेंट्रानिलिप्रोएल प्लस लैम्डा साइलोथ्रिन, दो टेक्निकल होते हैं। ये जेड सी फॉर्मुलेशन में हमें देखने को मिलता है, तो आप इसका भी स्प्रे ले सकते हैं, बहुत अच्छा काम करता है। डोज रखनी है जीरो पॉइंट फोर से लेके zero point five M L पर लीटर के हिसाब से।
यानी कि अस्सी से लेकर के सौ एम एल पर एकड़ के हिसाब से इसकी डोज रखनी होती है। एक एकड़ का प्राइस आपको पड़ेगा आठ सौ से लेकर के नौ सौ रुपये की रेंज में। तो ये इसका प्राइस रेंज आपको पड़ जाएगा। ये भी अच्छा काम करता है, तो आप इसका भी यूज कर सकते हैं। इसके भी आपको दो ही स्प्रे लेने। उसके बाद यदि हम नंबर टू की बात करें तो नंबर टू पर हमने रखा है यहाँ पे फेम insecticide को।
पड़ेंगे।
देखिए फेम जिसके अंदर फ्लूबेंडियामाइड टेक्निकल होता है thirty nine point three five percent S C formulation में, ये बहुत अच्छा काम करता है और इसके भी आप दो स्प्रे ले लें, ये भी अच्छे से कंट्रोल करता है। इसकी जो डोज रखनी होती है वो रखनी होती है जीरो पॉइंट फोर से लेके zero point five M L पर लीटर के हिसाब से, यानी कि अस्सी से लेकर के सौ एम एल पर एकड़ के लिए ये भी प्राप्त इसकी डोज रहती है। इसके प्राइस की हम बात करें तो ये भी आपको हज़ार से ग्यारह सौ रुपये की रेंज में पड़ेगा एक एकड़ का जो प्राइस है। तो इसके भी आपको दो स्प्रे करने पड़ेंगे, तो बहुत अच्छा ये कंट्रोल दे देता है। उसके बाद जो हमने नंबर वन पे रखा है वो बहुत शानदार है कि वो उसको नंबर वन पे रखने का कारण भी मैं आपको बताऊंगा। तो नंबर वन पे रखा है हमने एक प्रोक्लेम आता है सिंजेंटा का, ये एक्सप्लोड के नाम से भी मिल जाता है, ट्रैक्टर ब्रांड का और भी बहुत सारी कंपनियों का मिल जाता है। तो इसके अंदर टेक्निकल होता है एबामेक्टिन बेंजोएट फाइव परसेंट, ग्रेनुअल फॉर्म में ये आता है, दानेदार फॉर्म में ये आता है। देखिए इसको नंबर फाइव पे इसके लिए रखा है क्योंकि ये सस्ता होता है और बहुत अच्छा रिजल्ट भी ये दिखाता है फल छेदक पे, और उसके साथ साथ ये थोड़ा बहुत थ्रिप्स पे भी काम करता है, थोड़ा बहुत माइट्स पे भी काम करता है। और देखिए जो भी मैंने आपको टेक्निकल बताए हैं, ये जो लीफ माइनर की समस्या है उसको भी कंट्रोल करेंगे आपकी फसलों में अगर लीफ माइनर भी दिख रहा है तो। जो मैंने एमामेक्टिन बेंजोइट यानी कि प्रोक्लेम के नाम से आता है, ये बहुत अच्छा है क्योंकि सस्ता भी है और बहुत अच्छा रिजल्ट भी दिखाता है। मात्र दो घंटे के अंदर अंदर ये कीट को डैमेज यानी कि कीट को आ, डैमेज कर देता है। कीट जो है वो हमारा खाना पीना छोड़ देता है, यानी फसल को नुकसान पहुंचाना छोड़ देता है मात्र दो से तीन घंटे के अंदर अंदर। तो ये बहुत अच्छा काम करता है एमामेक्टिन बेंजोइट, और आप इसका यूज कर सकते हैं। आ, डोज रखनी होती है इसकी zero point five gram पर लीटर पानी में मिलाकर हम इसका स्प्रे कर सकते हैं। सौ ग्राम पर एकड़ के हिसाब से इसकी डोज रखनी होती है और सौ ग्राम पैकिंग की जो कीमत है वो ढाई सौ से तीन सौ रुपये की आसपास आपको मिल जाएगा। तो ये सस्ता होता है और अच्छा रिजल्ट दिखाता है, इसलिए हमने इसको रखा है नंबर वन पे। तो ये भी बहुत अच्छा है और इसको भी आप किसी फंजीसाइड के साथ भी कंपेटेबल है, किसी फंजीसाइड के साथ मिक्स करके यूज कर सकते हैं अगर करना चाहते हैं। हालांकि अगर आ, किसी फंगल इन्फेक्शन नहीं है तो सेपरेट यूज करें, काफ़ी अच्छे रिजल्ट आपको देखने आ, देखने को मिल जाएंगे। तो ये काफ़ी बेस्ट फंजीसाइड है, कोई भी यूज कर सकते हैं। देखिए इनका जो कॉम्बिनेशन है, जो ज़्यादा एल्कलाइन जो भी कल्चर है उसके साथ यूज ना करें, कोई एल्कलाइन ज़्यादा एल्कलाइन प्रोडक्ट का यूज कर रहे हैं या ज़्यादा एसिडिक यूज प्रोडक्ट का यूज कर रहे हैं तो उसके साथ कॉम्बिनेशन ना करें, बाकी फंजीसाइड के साथ ये चल जाते हैं। तो इनमें से कोई भी एक लेकर के और उपयोग कर सकते हैं, अच्छे रिजल्ट आपको मिल जाएंगे fruit borer पे। तो उम्मीद है जो जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। जानकारी अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा फार्मर के साथ इसे शेयर करें ताकि उन तक भी जानकारी पहुंच सके। मिलूंगा मैं आपको एक और नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें। धन्यवाद।